आप सभी का हम फिर से स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel dadadolhadairyfarm में। आज मैं आपके लिए काफ़ी शानदार गौमाता लेके आया हूँ जो काफ़ी कम देखने को मिलती है। इसके अंदर एक ऐसी खासियत है जो बहुत ही रेयर है किसी भी गौमाता के अंदर मिलनी। वीडियो में आगे बढ़ते हुए मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपके dadadolhadairyfarm पर हर प्रकार की देसी गौमाताएं रखी जाती हैं, साथ ही साथ उनके सेल परचेज का भी कार्य किया जाता है। तो हम कोशिश करते हैं कि आपको हर प्रकार की देसी गौमाता अवेलेबल कराने की, और अगर समय पर हमारे पास वैसी ना हो जैसी आपको चाहिए तो हम आपके लिए ऑन डिमांड भी अवेलेबल करा सकते हैं। तो उसके लिए आप हमसे हमारे whatsapp नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। तो चलिए इस गौमाता के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले तो मैं बता दूं, ये गौमाता आपके dadadolhadairyfarm पर अभी प्रेजेंट टाइम में खड़ी है, मौजूद है, और प्रेजेंट टाइम में 22 लीटर दूध, मैं फिर से कहना चाहूँगा 22 लीटर दूध प्रेजेंट टाइम में लीटर का दे रही है ये गौमाता। हम चेक करवा सकते हैं पूरी तरीके से, पूरी जिम्मेवारी है, चारों थन बिल्कुल ओके। 22 लीटर दूध यानी 11 लीटर एक टाइम का दूध ये गौमाता दे रही है। और ये इतनी बड़ी बात क्यों है, क्योंकि आजकल हमें देखने को मिलता है कि जो ब्रीड खराब हो गई है देसी नस्ल, उसके कारण देसी नस्लों में सिर्फ ग्या-, 10, 11, 12 लीटर यही दूध मिलता है, लेकिन इस गौमाता के अंदर 22 लीटर दूध अभी प्रेजेंट में है। और नस्ल की बात करें तो tharparkar नस्ल के अंदर ये है, और दिखने में लग रहा है कि tharparkar की प्योर ब्लड लाइन है, ओल्ड ब्लड लाइन, क्योंकि इतना उत्तम दूध, ऊपर से काफ़ी सुंदर इसके कैरेक्टर्स है, पूरी लंबी हाइट, झालर व नाभि, ये सब एक प्योरिटी की निशानी है। तो हो सकता है कि पहले कभी इसके जो जनरेशन्स है वो फार्म से हो, यानी सरकारी फार्म से, सी सी बी एफ या चांदन या किसी और सरकारी फार्म से हो, और उससे ओल्ड ब्लड लाइन ये लग रही है। पूरी लंबी हाइट, काफ़ी ऊंची कदकाठी, पीछे से आप देख सकते हैं भारी भरकम पुट्ठे के साथ, और पूरी अडर क्वालिटी, और काफ़ी सुंदर अडर क्वालिटी, लंबे मुठियादार थन और थनों के बीच में पूरा गैप। हम काफ़ी बार हम मानते हैं कि जो थन मिले हुए होते हैं गौ माता के, उसमें मिल्क कैपेसिटी काफ़ी कम होती है, ये माना जाता है। इसलिए जितने ज़्यादा थन दूर रहेंगे, यानी एक सही डिस्टेंस पर अगर थनों का गैप होगा, तो एक काफ़ी दुधारू और अच्छे दूध का प्रतीक मानी जाती है, जो कि आप अपने सामने देख सकते हैं। दूध निकालने की भी वीडियो आप देख पा रहे होंगे, आप देख पा रहे होंगे कि दोनों साइड बैठ के दूध निकाला जा रहा है, जो एक शांत स्वभाव को दर्शाता है। काफ़ी अच्छी थनों की धार, किसी भी प्रकार की गांठ, छर्रा, कुछ भी नहीं या रुकावट, कोई भी दिक्कत इस गौ माता के अंदर, थड़ों के अंदर नहीं है। 22 लीटर अभी प्रेजेंट में दूध है, हम तुलवा सकते हैं। और एक और खासियत है कि एक किलो घी हमने अलग से इसका दूध दूध के अंदर से अलग से घी निकाल के देखा है बिनोले प्रक्रिया के माध्यम से। पूरा पूरा एक किलो घी इस गौ माता ने एक दिन के टाइम पीरियड के अंदर दिया है, यानी 22 लीटर में एक किलो घी इस गौ माता ने हमें दिया है और रोज़ दे रही है। पंद्रह दिन पहले इसने अपने बछड़े को जन्म दिया है और चौथी बार इसने अपने बच्चे को जन्म दिया है। ये अभी सेल के लिए अवेलेबल है, तो कोई भी भाई खरीदना चाहे तो आप हमसे हमारे व्हाट्सएप नंबर के माध्यम से जो आपकी स्क्रीन पर आ रहा है सीधा संपर्क कर सकते हैं। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद दोस्तों, धन्यवाद।